इंटर कॉपी जांच सही से अभी शुरू भी नहीं हुई है कि छात्रों की परेशानी बढ़ गई है। जी हां, बहुत सारे छात्र परेशान हैं। यहाँ पे bihar board के इंटर के रिजल्ट के लिए यहाँ पे कॉपी जांच जो है वो शुरू होने जा रही है और ऐसे में छात्र जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। पूरी परेशानी की बात बताते हैं कि आखिर परेशानी की बात क्यों है और कैसे छात्र चिंता में आ गए हैं कि वो इतना अच्छा लिखे हैं फिर भी ऐसे अगर होता है तो उनके साथ क्या होगा, उनके रिजल्ट के साथ क्या होगा। तो छात्र जो है बहुत ज़्यादा चिंता में है। कल से मेरे पास दो तीन कॉल भी आ चुके हैं और मैं सभी को यही बोला हूं कि आपको टेंशन नहीं लेना है। देखिए यहां पे हुआ क्या है, पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और आप जो है इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को ये जानकारी मिल सके। बहुत सारे छात्र जो है टेंशन में आ गए। आपको बता दें कि bihar board की इंटर की परीक्षा जो है अब पूरी तरह करीब करीब संपन्न हो चुकी है। छात्रों का ध्यान पूरी तरह से रिजल्ट पर टिका हुआ है कि आखिर उनका रिजल्ट क्या कब आएगा और कैसे उनके रिजल्ट बनेंगे। अगर अच्छे लिखे हैं तो क्या उनका अच्छा Marks आएगा या नहीं आएगा। बहुत तरह के सवाल छात्रों के मन में है और अगर ऐसा होता है तो छात्र कहीं ना कहीं चिंता जो उनके मन में स्वाभाविक हो जाएगी। आपको बता दें कि मामला क्या आया है कि बहुत सारे छात्रों के पास जो यहाँ पे कॉल आने शुरू हो गए हैं। कॉल इसलिए किया जा रहा है कि उनका रोल नंबर, ठीक है, रोल कोड सब कुछ बताया जा रहा है, उनके पेरेंट्स का नाम बताया जा रहा है कि आपके पेरेंट्स के नाम ये हैं, अगर आप मुझे इतने पैसे नहीं देते हैं तो आपको मैं फेल कर दूंगा। यहाँ पर सामने आया है मामला कि किसी को दो हज़ार रुपये की बात की जा रही है और किसी को बोला जा रहा है कि आप इस सब्जेक्ट में आपका क्रॉस लग चुका है और आपके पेपर ऑब्जेक्टिव में ऐसे आए हैं। क्योंकि आपको बता दें कि ऑब्जेक्टिव का कहीं ना कहीं कॉपी जांच जो है करीब करीब शुरू हो गया था, ठीक है, और यहाँ पे फाइनल जो कॉपी वितरण है वो भी शुरू हो गया है। तो कॉपी जांच जो है वो सब्जेक्टिव का भी कुछ दिनों में शुरू होने वाला है। तो ऐसे में छात्रों के पास कॉल आना और बहुत सही तरीके से सब कुछ डिटेल बता देना, तो ऐसे में छात्रों के पास चिंता हो रही है कि अगर वो सही डिटेल बता रहा है, नाम सही बता रहा है, रोल कोड, रोल नंबर सब कुछ सही बता रहा है, यहाँ तक कि आपने कौन से प्रश्नों के जवाब कितने लाइन में दिए हैं अगर वो भी बता रहा है, तो छात्र कहीं ना कहीं टेंशन में आ जा रहा है कि उसने कॉपी देखकर ही कॉल किया है और उसे विश्वास हो जा रहा है। तो ऐसे में छात्र आखिर करे क्या? तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपके पास ऐसा कॉल आता है तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। आपने जैसा लिखा है और जो bihar board का मार्किंग पैटर्न है, जो मार्किंग पैटर्न bihar board ने बताया है, पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपके पास भी ऐसा हो सकता है। ये वीडियो देखकर अवॉइड ना करें कि चलो मेरे साथ तो ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन बहुत सारे के साथ ऐसा हो रहा है। तो वीडियो को पूरा देखिए और सभी को शेयर करके जरूर से जरूर बताइए, क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर आप अच्छा लिखे हैं तो आपका हक है कि आपके अच्छे Marks आने चाहिए। और ऐसे में कोई लोभी तत्व कोई आपको परेशान करता है, ठीक है, कि आपके Marks हम नहीं देंगे अगर आप पैसा नहीं देते हैं, तो ये चिंता का विषय है। bihar board को इस पे विचार करना चाहिए कि ऐसे फर्जी कॉल ऐसे छात्रों के पास कैसे पहुंच जाते हैं। ठीक है, पूरी जानकारी यहां पे दी जा रही है, तो फटाफट वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आपके पास ऐसा कॉल आता है तो बिल्कुल घबराना नहीं है। आपने जो लिखा है जो bihar board का मार्किंग पैटर्न है कि आपको ग्रेस Marks भी देगा। अगर आपका कोई सब्जेक्ट कमजोर है और आपको कॉल आ गया है कि सब्जेक्ट में आपका कम Marks है, मैं आपको फेल कर दूंगा, तो भी आपको डरना नहीं है, डर कर पैसे बिल्कुल नहीं देना है। क्योंकि वैसे छात्र जिनका एग्जाम सच में खराब गया है, अगर उनके पास कॉल आ जाता है तो उन्हें लगता है कहीं ना कहीं ये बात सच है, अगर मैं दो हज़ार तीन हज़ार रुपये दे देता हूं तो मेरा फर्स्ट डिवीजन आ जाएगा। तो ऐसे में छात्र जो है वो वहां पे फंस जाते हैं। आप लोग यही सजेशन देना चाहूँगा कि ऐसे जो जालसाज हैं उनसे बचें और एक रुपया भी उन्हें ना दें। बने रहे इस चैनल पे, आप लोग का रिजल्ट के आगे जो भी अपडेट आएगा इस चैनल पे आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें ताकि आपका रिजल्ट के दिन आपको मैं सभी का रिजल्ट चेक कर सकूं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई अपडेट के साथ।